नमस्कार। यूट्यूब पर Khem Raj Khanna all India Lawataa channel like करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो आज मैं अपने घर में अपने निवास स्थान पर हूँ। अभी अभी जो है कल रात को ताज़ा हिमपात हुआ है। यहाँ पर ऊपर से लेकर के नीचे तक पूरी जो है वो सफ़ेद ही सफ़ेद चादर बिछी है। आप देख सकते हैं, ये मेरा अपना गांव है। मेरे गांव का दृश्य आप कैमरे में देख सकते हैं। और अभी जो है चारों तरफ धुंध जैसी छाई हुई है और सामने जो सूर्य है आप देख सकते हैं, इस वक्त बिल्कुल सूर्य भी चांद की तरह दिखाई दे रहा है। सूर्य का आप जो है वो इसमें दृश्य देख सकते हैं, बिल्कुल चांद की तरह सूर्य दिखाई दे रहा है। और अभी मैं आपको जो है हमारे यहाँ सेब की जो है वो काफ़ी अच्छी बागवानी की जाती है। यहाँ पर मैं अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कुछ जो है इटली के भी पौधे यहाँ पर लगाए गए हैं, आप देख सकते हैं। और अभी कुछ साल पहले यहाँ पर फूलों की खेती की जाती थी। आप देख सकते हैं अभी भी जो है पोली हाउस लगे हुए हैं। पोली हाउस के ऊपर चादर नहीं है, लेकिन जो उनका एक स्ट्रक्चर है बिल्कुल एकदम दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी कुछ मार्केटिंग की समस्या चलते ये फूलों की खेती बंद है। किसानों ने फूली फूलों की खेती अभी करना जो है वो छोड़ दी है। लेकिन ये जो पोली हाउस हैं वो अभी भी लगे हैं, इनके ऊपर शीट नहीं है। और यहाँ की जो ख़ास बात है मेरे इस अपने गांव की, इसमें गांव में जो है आप देख सकते हैं ये जो हरी सब्जी है, हमारे यहाँ बारह के बारह महीने जो है बंद गोभी जो पूरे साल के बारह महीने चलती है। इसकी जो रोपाई है वो साल में दो बार की जाती है। एक तो हम लोग इसकी रोपाई करते हैं अप्रैल मई में, और दोबारा जो अभी जो सर्दियों के लिए आप जो देख रहे हैं ये हरी भरी जो ये बंद गोभी है, तो इसकी दोबारा करते हैं हम लोग जुलाई अगस्त में इसकी रोपाई करते हैं, इसके पौधे लगाते हैं आप। तो अभी ये जो गोभी है ये हमारी मार्च अप्रैल तक, अप्रैल करीब मई तक ये गोभी चलेगी।
इस बंद को काट देते हैं। आप देख सकते हैं ये काट दिया है, लेकिन इसमें जो है अभी से बीच में आप देख सकते हैं हरे पत्ते जो है ये निकलने शुरू हो गए हैं। ये यहाँ बंद था, ये बंद जो है निकाल दिया गया है। ये पत्ते बिल्कुल देखें आप, ये नए पत्ते शुरू हैं। तो ये हरे भरे पत्ते अप्रैल मई तक आ, हमारे काम आते हैं। बीच में यहाँ पर थोड़ा जो है वो कीड़ा मकोड़ा लग जाता है, लेकिन उसके लिए हम लोग छिड़काव करते हैं। तो इस वक्त जो है अभी थोड़ा मौसम एकदम साफ नहीं है, धुंध जैसी छाई हुई है। अभी आप मैं आपको ले चलता हूँ अपने घर के चारों तरफ का दृश्य आपको दिखाता हूँ। ये है एक मेरा छोटा सा मकान और घर के बाहर मैं जा रहा हूँ, आपको ले चलता हूँ। नीचे नीचे दूसरी तरफ जो है ये गांव है, गांव का दृश्य आप देख सकते हैं। और साथ साथ जो है हमारे यहाँ जो एक ग्राम पंचायत है, ये ग्राम पंचायत खुशनगरी का इलाका है। आप देख सकते हैं आज बड़ा ठंड का मौसम है, खूब ठंड है। आ, आ, आग के बगैर जो है रहना बिल्कुल मुश्किल है। या तो इस वक्त हमें बिस्तर में लेटना पड़ रहा है या, या फिर आ, आग का सहारा लेना पड़ रहा है। तो मैं ज़्यादा जो है आप ज़्यादा समय न लेते हुए अपने विचारों को, अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय चुराह।